हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है Indian Stock Market में। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Burnpur Cement कंपनी की। कंपनी का जो कामकाज है 1986 से चल रहा है। कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है। मार्केट कैप प्रेजेंट में करीब तिरसठ करोड़ के आसपास का है। सीमेंट सेक्टर के लिए कंपनी काम करती है। सीमेंट सेक्टर का सबसे छोटा पैनी स्टॉक है इस समय ये मार्केट का, यानी इस समय मार्केट में सीमेंट सेक्टर की कंपनी का सबसे छोटा स्टॉक है ये पैनी शेयर, यानी इस समय इससे छोटा स्टॉक कोई नहीं है सीमेंट सेक्टर के लिए। बहुत ही अच्छे प्राइस पे ये स्टॉक इस समय रन कर रहा है। क्या है इस स्टॉक के अंदर खास, क्या इसमें आपको एंट्री करनी चाहिए? ये छोटा सा पैनी स्टॉक ने बहुत ही बेहतरीन रिटर्न दिया है और क्या ये अब आपको भी मल्टी बैगर रिटर्न आने वाले समय में दे सकता है? सारी चर्चा विस्तार से आगे करेंगे, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं Burnpur Cement कंपनी की एंट्री पॉइंट की। अगर बात करें तो आपको ग्रीन सिग्नल देखने को मिल रहा है, यानी कि इस स्टॉक में अगर इस लेवल पे एंट्री की जाएगी तो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे नहीं है। हालांकि स्टॉक में लगातार अपर सर्किट का दौर देखा जा रहा है। कंपनी का जो बावन वीक का हाई बना हुआ है वो आठ रुपये पचास पैसे का बना हुआ है और जो लो बना हुआ है मात्र दो रुपये का बना हुआ है। यानी कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है बावन वीक पहले सिर्फ दो रुपये का मिल रहा था, इस समय इसका जो प्राइस चल रहा है साढ़े सात रुपये के आसपास चल रहा है। अपर सर्किट में लगातार ये स्टॉक देखा जा रहा है। रेड फ्लैग फाउंड, यानी कंपनी में एक रेड फ्लैग भी लगा हुआ है। कंपनी इस समय एएसएम लिस्ट स्टेज वन में है। कंपनी का स्टॉक प्राइस सात रुपये पैंतालीस पैसे पे लास्ट वर्किंग डे में रन कर रहा था। कंपनी का स्टॉक ओपन हुआ था सात रुपये चालीस पैसे पे, हाई बनाया था सात रुपये छियालीस पैसे का, लो बनाया था छः रुपये नब्बे पैसे का। लास्ट में जो क्लोजिंग दी है सात रुपये पैंतालीस पैसे पे दी है। काफ़ी अच्छे रेट पे ये स्टॉक इस समय मिल रहा है। मैंने जो लास्ट वीडियो किया था उस समय आपको इसको छः रुपये के आसपास खरीदने की सलाह दी थी, क्योंकि उस समय भी इस स्टॉक में अपर सर्किट देखने को मिल रहा था। मैंने बोला था आपसे इसमें आप वेट कीजिएगा, गिरावट देखने को मिलेगी और ये स्टॉक पाँच रुपये अस्सी पैसे तक आया था। जिन्होंने भी उस लेवल पर अगर बाइंग किया तो उनको काफ़ी अच्छा रिटर्न इस समय मिल रहा होगा। और अभी भी अगर इस स्टॉक में आप एंट्री करना चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट करिए, क्योंकि ये स्टॉक लगातार अपर सर्किट में चल रहा है। डेफिनेटली अभी इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। और अगर आपको ये साढ़े छः रुपये के आसपास स्टॉक मिलता है तो आप इसमें जरूर एंट्री करिए, क्योंकि बहुत अच्छा स्टॉक है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसमें रुकेंगे तो काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको गेन होता हुआ दिखेगा। लास्ट वर्किंग डे में अगर इसमें डिलीवरी बेस काम की बात करें तो एक लाख अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा का वॉल्यूम हुआ था, पूरी डिलीवरी उठाई गई थी, यानी अपर सर्किट में ये स्टॉक बंद हुआ था। सेलर कोई नहीं था, सिर्फ बायर्स ही खड़े थे, क्योंकि जिस हिसाब से इसका कंपनी का फंडामेंटल है काफ़ी अच्छा सुधरता हुआ फंडामेंटल दिख रहा है। जो कंपनी अभी तक लॉस में हुआ करती थी, कंपनी हालांकि अभी भी लॉस में है, बट इसका लॉस ना के बराबर रह गया, यानी फोर्थ क्वार्टर का अगर रिजल्ट आया तो वो आपको प्रॉफिट में देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी ने लगातार अपने घाटों को काफ़ी ज़्यादा कम किया और कंपनी का घाटा बहुत ही ना के बराबर रह गया, बहुत ही कम लेवल पर इसका घाटा रह गया, जो आने वाले फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट में आपको पॉजिटिव में होती हुई दिख सकती है। कंपनी के अगर क्वार्टर रिजल्ट की और फाइनेंशियल ईयर की बात करेंगे तो बीस इक्कीस का जो फाइनेंशियल ईयर बीता था, कंपनी का रेवेन्यू उसमें एक सौ तेईस करोड़ का कमाया था। नेट प्रॉफिट जो था वो लॉस में था, करीब 79 करोड़ का लॉस था कंपनी को। बट सितंबर क्वार्टर का जो कंपनी ने रिजल्ट पेश किया था उसमें रेवेन्यू जो कमाया था तैंतीस करोड़ से ज़्यादा का था और ये लॉस था जो अट्ठारह करोड़ के आसपास रह गया था। नहीं, काफ़ी अच्छी रिकवरी की थी स्टॉक ने और कंपनी ने भी बहुत अच्छा अर्न किया था इस दौरान, जिसकी वजह से उसका घाटा सिर्फ अट्ठारह करोड़ का रह गया। दिसंबर क्वार्टर का जब रिजल्ट पेश किया उस समय भी जो रेवेन्यू था वो बढ़ गया, करीब पैंतीस करोड़ से ज़्यादा हो गया। नेट प्रॉफिट में केवल पाँच करोड़ का ही घाटा रह गया, जो एक क्वार्टर पहले अट्ठारह करोड़ का था, उस घाटे को काफ़ी ज़्यादा कंपनी ने कम किया और पाँच करोड़ के घाटे ही रह गया इस क्वार्टर में कंपनी का।
अर्निंग पर शेयर देखेंगे तो जो घाटा कंपनी का बहुत ज़्यादा हुआ करता था फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में करीब नौ रुपये से ज़्यादा घाटा था पर शेयर की अर्निंग पे। सितंबर क्वार्टर में वो घाटा कम होकर सिर्फ दो रुपये माइनस में रह गया और उसके बाद ये जो क्वार्टर अभी लास्ट बीता है, इस क्वार्टर में सिर्फ तिरसठ पैसे के आसपास ये घाटा जो रह गया है, जिसकी वजह से उम्मीदें बहुत ज़्यादा बन चुकी हैं। पॉजिटिव न्यूज़ आने की, जो फोर्थ क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है कंपनी को, वो आपको प्रॉफिट मेकिंग आता हुआ दिखेगा। और अगर आपको ये गिरावट में स्टॉक मिल रहा है तो इसमें शानदार एंट्री करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जैसे ही फोर्थ क्वार्टर का रिजल्ट आएगा, अगर वो पॉजिटिव में आता है तो इस स्टॉक में आपको ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि सीमेंट सेक्टर की डिमांड जो है वो हर समय बनी रहती है। और जिस हिसाब से इस बार गवर्नमेंट ने योजना बनाई है कंस्ट्रक्शन वर्क को काफ़ी अच्छे से कराने की, उसकी वजह से इसके स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी बनने वाली है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड को देखेंगे दिसंबर क्वार्टर के हिसाब से ईयर ऑन ईयर बेस पे हर मूवमेंट पे कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त अर्निंग की है और बहुत जो ग्रोथ देखने को मिली है। रेवेन्यू की बात करेंगे ईयर ऑन ईयर बेस पे करीब 115 परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ है। नेट इनकम में कंपनी ने अड़सठ परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ की है, जिसकी वजह से कंपनी का जो घाटा है सिर्फ पाँच करोड़ के आसपास रह गया है। अर्निंग पर शेयर में भी ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिली है, अड़सठ परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ देखी गई है। नेट प्रॉफिट मार्जिन में करीब पचासी परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ देखी गई है, जिसकी वजह से जो घाटे थे कंपनी के लगातार कम होते जा रहे हैं और जो नेट इनकम का घाटा था सिर्फ पाँच करोड़ के आसपास रह गया है। ईपीएस अर्निंग पर शेयर जो थी वो मात्र माइनस में तिरसठ पैसे रह गई है। नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी मात्र छः रुपये के आस, साढ़े छः रुपये के आसपास का ही माइनस घाटा रह गया है। तो ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है, पैनी शेयर है, बट फंडामेंटली कंपनी अब काफ़ी ज़्यादा मजबूत होती दिख रही है। इसमें निवेश इतना ही कीजिए कि अगर आपका लॉस थोड़े टाइम के लिए दिखे स्टॉक में तो आप उसमें बने रह सकें, होल्ड करके रह सकें। तो ऐसे स्टॉक में इसी हिसाब से निवेश करना चाहिए कि अगर कभी ये स्टॉक गिरे तो उसमें आप फंसा हुआ ना महसूस करें, आप इसको होल्ड करके छोड़ दें। हालांकि कंपनी का जो इस हिसाब से हिसाब किताब है इस समय काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। कंपनी के कामकाज में बहुत अच्छी तरह से कंपनी काम कर रही है। कोलकाता की कंपनी है ये, वेस्ट बंगाल सेक्टर की कंपनी है। सीमेंट सेक्टर और आयरन सेक्टर के लिए कंपनी काम करती है। कंपनी का कामकाज बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत तेज़ी से इस समय कंपनी का काम बढ़ रहा है। इसके स्टॉक प्राइस में लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है और उम्मीद ज़्यादा है कि ये जो बावन वीक का हाई इसका बना हुआ है आठ रुपये पचास पैसे का, ये जल्द ही आपको ब्रेक होता हुआ दिख सकता है। हालांकि अगर इस स्टॉक में आप फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट करना चाहिए आपको। कंपनी का स्टॉक अभी अपर सर्किट के दौर में चल रहा है, जैसे ही इसमें अपर सर्किट टूटेगा स्टॉक प्राइस में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, उस समय आपको जरूर इसमें एंट्री करनी चाहिए क्योंकि वो बहुत अच्छा लेवल होगा एंट्री करने के लिहाज से। कंपनी के अगर रिटर्न को देखेंगे, कंपनी ने बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है। एक महीने में कंपनी का स्टॉक करीब पाँच परसेंट से ज़्यादा टूटा था, बट तीन महीने में करीब एक सौ पचपन परसेंट का रिटर्न है। एक साल में एक सौ चौहत्तर परसेंट का रिटर्न है, तीन साल में चौरानवे परसेंट का रिटर्न है, पाँच साल में पैंतीस परसेंट निगेटिव का रिटर्न। ओवरऑल रिटर्न देखेंगे काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है। जिसने भी इसमें टाइम से निवेश किया और टाइम से अपना प्रॉफिट बुक किया उसे बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट इस स्टॉक में देखने को मिला है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड को देखेंगे, कंपनी जो थी लगातार घाटे में थी। करीब 2018 में साढ़े चौवालीस करोड़ का घाटा था, 2019 में साढ़े बारह करोड़ से ज़्यादा का घाटा था, 2020 में करीब 130 करोड़ से ज़्यादा का घाटा था, वहीं 2021 की बात करें 79 करोड़ से ज़्यादा का घाटा था। बट कंपनी इस घाटे को कम करते करते करीब 5 करोड़ के घाटे के आसपास रह गई है। और जो ये क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है फोर्थ क्वार्टर का, उस क्वार्टर में ये कंपनी आपको प्रॉफिट मेकिंग बनती हुई दिख सकती है। अगर ऐसा हुआ, ये कंपनी फिर से अगर इसने प्रॉफिट दर्ज किया इस, इस सेक्टर, इस स्टॉक में, इस क्वार्टर में अगर, तो बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा आपके इस, इस स्टॉक के अंदर।
होल्डिंग्स की बात करेंगे, प्रमोटर्स के पास करीब 27 परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है, हालांकि इक्यानवे परसेंट की होल्डिंग इनकी गिरवी रखी हुई है। F I D I mutual funds का कोई निवेश नहीं है, पैनी स्टॉक है। मार्केट कंपनी ये जो थी अभी तक घाटे में हुआ करती थी, काफ़ी ज़्यादा घाटा था इसका लगातार ईयर्स में 2018, 19, 20, 21 किसी की भी बात करें लगातार घाटे में थी कंपनी। बट इस स्टॉक ने पिछले एक साल में और तीन साल में काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट दिया है। उस हिसाब से अगर इसमें आप एंट्री करना चाहते हैं तो बिल्कुल करिए, बस इसमें गिरावट का वेट करिए, गिरावट मिले तभी आप इसमें एंट्री करने की कोशिश करिए। अदर्स की होल्डिंग जिस तरह से बहत्तर परसेंट बनी हुई है, काफ़ी ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स ने इसके अंदर पैसा लगा रखा है, क्योंकि पैनी स्टॉक था एक साल पहले दो रुपये का ही ये स्टॉक था। जब पैनी स्टॉक में निवेशक निवेश करता है तो इस उम्मीद के साथ करता है कि उसे शॉर्ट टर्म में ही काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा, बट बहुत कम ऐसे स्टॉक्स होते हैं जो आपको काफ़ी बेहतरीन रिटर्न देते हुए दिखते हैं। ये उन्हीं में से एक स्टॉक था जिसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है, एक सौ चौहत्तर परसेंट का रिटर्न है इसका एक साल का। ओवरऑल रिटर्न देखेंगे काफ़ी शानदार रिटर्न देखने को मिला है आपको। तो इस समय आप इस स्टॉक में अगर आप एंट्री करना चाहते हैं तो थोड़ा सा बचिए, गिरावट का वेट करिए। गिरावट का वेट करने के बाद इसमें आप एंट्री करिए और अगर आपको शॉर्ट टर्म में अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो आप उसमें से एग्जिट करने की कोशिश करिए, क्योंकि कई निवेशक ऐसे हैं मेरे, उन्होंने मुझे बताया है कि वो जब प्रॉफिट बुक हो, हाई लेवल पे उनका स्टॉक चला जाता है उसमें प्रॉफिट बुक नहीं करते हैं और बाद में लॉस हो जाता है। तो हमेशा आप अपनी नीति, ये रणनीति यही बना के रखिए कि आपको जब भी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा हो आप उसमें से एग्जिट जरूर करिए, क्योंकि अगर आप एग्जिट नहीं करेंगे तो वो स्टॉक फिर से आपको लो लेवल पर ले आएगा, वहाँ पर आप फिर फंसा हुआ महसूस करने लगते हैं कि आपको इतना अच्छा प्रॉफिट मिल रहा था, आपने उस समय नहीं निकाला, जिसकी वजह से अब ये स्टॉक आपका माइनस में आ गया। तो हमेशा कोशिश करा करिए कि अगर आपको प्रॉफिट गेन हो रहा है तो आप उस प्रॉफिट को जरूर बुक किया करिए। कंपनी के पीवेट लेवल की बात करें, स्टार्टिंग के फर्स्ट टारगेट्स क्या है, गिरावट के क्या टारगेट है, तो उसके जो सपोर्टिंग टारगेट्स है पहले अर्निंग के कितना ऊपर ये स्टॉक ऊपर जाने वाला है, तो पहला टारगेट का सात रुपये पचास पैसे का है, दूसरा सात रुपये साठ पैसे का है, तीसरा सात रुपये अस्सी पैसे का है। हालांकि जिस हिसाब से अभी कंपनी में मूवमेंट बन रहा है, इसके स्टॉक में अपर सर्किट में स्टॉक चल रहा है, तो आपको ये तीनों ही लेवल ब्रेक होते हुए दिख सकते हैं। बट गिरावट का वेट करिए, अभी इस लेवल पे आप एंट्री करने की कोशिश मत करिए, बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे स्टॉक चल रहा है इस समय। जैसे ही इसमें अपर सर्किट का दौर टूटेगा, गिरावट में स्टॉक आपको मिलेगा आपको करीब छः रुपये, साढ़े छः रुपये, तो आप इसमें जरूर एंट्री करिए। उस हिसाब की एंट्री में आपके कोई खतरा नहीं रहेगा, क्योंकि बहुत ही लो लेवल पे स्टॉक आपको उस समय मिलेगा। तो इसमें अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिटर्न मिलता हुआ आपको दिखेगा। सपोर्टिंग के जो टारगेट्स है, पहला टारगेट सात रुपये बीस पैसे का है, दूसरा टारगेट सात रुपये, तीसरा टारगेट छः रुपये नब्बे पैसे का है। अगर आपको छः रुपये नब्बे पैसे पे भी ये स्टॉक मिल रहा है तो भी आप इसमें एंट्री करने की योजना बनाइए, क्योंकि वो भी लेवल इसका काफ़ी अच्छा मजबूत लेवल है। फ्रेंड्स, ये वीडियो मैंने सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पज से बनाया है। किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने financial advisor की सलाह आप जरूर ले लीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करके मुझे जरूर बताइएगा। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।